Hello everyone, this side Doctor S K Singh. I have done my MBBS from Maulana Azad Medical College. बहुत सारे कंफ्यूजन क्रिएट अभी इस वक्त हो गया है कि नीट ऑफलाइन होगा कि ऑनलाइन होगा, नीट की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बदल गई है क्या, क्या एज लिमिट भी होने वाला है, क्या एक्सपेक्टेड कट ऑफ होने वाला है। मतलब इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई भी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और कोई भी अब कंफ्यूजन नहीं रहेगा, क्योंकि हम एज से रिलेटेड और एलिजिबिलिटी से रिलेटेड, कट ऑफ से रिलेटेड, हर चीज़ से रिलेटेड मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। पूरे एंड तक ज़रूर इस वीडियो को देखिएगा ताकि आप समझ जाएं और ऐसे वीडियो पे अब फर्दर आप टाइम बर्बाद ना करें। तो बात करते हैं सबसे पहले एलिजिबिलिटी एज की, क्राइटेरिया की। तो कैटेगरी वाइज सारा चीज़ होता है, है ना, कैटेगरी वाइज सारा चीज़ होता है। तो सबसे पहले अनरिजर्व, यानी अनरिजर्व का मतलब होता है, अनरिजर्व का मतलब वो ये होता है कि जनरल कैटेगरी में born on before December twenty two thousand seven, यानी सत्रह साल का एज होना चाहिए। तो यहाँ देखेंगे कि 2025 significant changes is made to the NEET test and particular concern the age limit. Later information from the health minister NMC, है ना, ये बताया है कि अनरिजर्व के लिए ये सारी चीज़ें होने चाहिए। एस टी ओ बी सी के लिए भी ऑलमोस्ट सेम होना चाहिए, यानी सत्रह साल एज होना चाहिए। अभी अभी एक टाइम्स ऑफ इंडिया में भी एक न्यूज़ छपा था कि इकोनॉमिक टाइम्स ने, द टाइम्स ऑफ इंडिया ने सर्वे किया और जितने भी जेई हो, नीट हो, सी यू ए टी हो, यू जी सी नेट हो, एन टी ए ने बहुत ही जल्दी उसका एग्ज़ाम का कैलेंडर प्रोड्यूस करेगा। इनका जो चीज़ होता है, इनकी जो सर्वे होता है वो बहुत एक्यूरेट होता है और इन्होंने बहुत सारी चीज़ों के बारे में बताया है। तो हम सबसे पहले नीट का ही देखें, नीट 2025 में देखेंगे तो पेन और पेपर मोड में एग्ज़ाम होने वाला है और टेंटेटिव डेट जो होने वाला है वो मई दो हज़ार चार, मई फोर्थ फोर्थ मई 2025 को ही एग्ज़ाम होगा। बाकी आप देख रहे हैं C B T, C B T है, that is computer based test. अब इसके पहले अगर आपको याद होगा कि 2024 के दौरान, 2024 में बहुत सारे चीज़ें हुई थी, कोर्ट में केस चला गया था और लोग कह रहे थे कि पेपर दो का दो पार्ट में होगा, part one part two. Part one most probably paper और पेन मोड पे होगा और पार्ट टू सी बी टी होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। बट ऐसा अब कुछ नज़र नहीं आने वाला, नहीं नज़र आ रहा है। ये हो सकता है कि 2026 में ऐसा हो सके, बट 25 में तो बिल्कुल गुंजाइश नहीं है। तो जैसा पेपर अभी तक आप देते आ रहे हैं, जिस मोड में आप देते आ रहे हैं, वैसे ही बिल्कुल एग्जैक्टली होने वाला है। ओ एम आर शीट पे ही होने वाला है और टेंटेटिव डेट फोर्थ मई 2025 को ही एग्ज़ाम होगा। अब हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स के बारे में बात करते हैं। 2018 में अगर हम केस देखें तो NEET UG eligibility criteria remove कर दिया था। 2018 में ही एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को रिमूव कर दिया गया था, मतलब कि नंबर ऑफ अटैम्प्ट को रिमूव कर दिया गया था। Number of attempt allowed to be NEET exam. As a result there is no limit of the number of number and time of a student take NEET 2025 provided they meet the eligibility requirement. मतलब 2018 से रिमूव कर दिया था कि आप कितनी भी बार दे पाएँ, तो अब कितनी भी बार दे पाएँ तो 2025 में भी बहुत सारे एस्पिरेंट बैठने वाले हैं और जब भी नंबर ऑफ एस्पिरेंट बढ़ेंगे, 24 लाख 25 लाख जाएंगे, तो ऑब्वियस है सिलेक्शन के चांसेस थोड़े कम हो जाएंगे और कट ऑफ बदलेगा, है ना, कट ऑफ बढ़ेगा, बदलेगा नहीं सॉरी बढ़ेगा। कट ऑफ हमेशा बढ़ता ही रहता है, घटता बहुत कम है क्योंकि सिलेबस आसान हो गया है। तो क्वालिटी ऑफ क्वेश्चंस देखिए दो चीज़ पे कट ऑफ डिपेंड करता है कि पहला हमारा कि नंबर ऑफ एस्पिरेंट कितने हों और क्वेश्चन का लेवल कैसा है। तो मान के चलिए आपका जो कट ऑफ होने वाला है, मान के चलिए कट ऑफ जो होने वाला है तो आप टारगेट बनाइए 675 का। 675 का टारगेट अगर बना लेंगे तो आपको कोई ना कोई गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज मिल जाएगा। अगर ड्रीम है तो इससे ऊपर का टारगेट आपको बनाना पड़ेगा, तो इसको इस टारगेट से बना के आपको आगे चलना पड़ेगा। पूरी अभी तक हमने जो भी चीज़ पढ़ा उसको समराइज़ करते हैं। अभी तक जो भी चीज़ देखा तो एकेडमिक क्वालिफिकेशन वही टेन प्लस टू, ठीक है, physics chemistry bio, NEET eligibility marks है ना फिफ्टी, ये तो एलिजिबिलिटी है, इससे सिलेक्शन नहीं होता, ये प्राइवेट कॉलेज के लिए होता है, बाहर जाने के लिए होता है। एज लिमिट यहाँ देखेंगे, एज लिमिट देखिए बेटा, एज लिमिट सत्रह साल का होना चाहिए और मैक्सिमम कोई भी अपर एज लिमिट नहीं है। नंबर ऑफ अटेम्प्ट कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है अभी तक। नेशनैलिटी इंडियन होना चाहिए, एनआरआई वगैरह भी दे सकते हैं। और score validate one academic year, score जो वैलिडिटी होता है एक एकेडमिक ईयर के होता है। तो पूरा ये सारांश है, कुछ खास बदलाव नहीं देखा गया है, है ना। तो इसके लिए आप निश्चिंत रहिए। और अगर आप बहुत अच्छा करना चाहते हैं 2025 में तो मैं अनअकैडमी के ऊपर डेली सुबह आठ बजे और शाम को साढ़े चार बजे बेहतरीन क्वेश्चन प्रैक्टिस कराता हूं। आप आके मेरे से क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हैं। और इसी चैनल पे एनसीईआरटी मंथन आ रहे आने वाला है और इसी चैनल पे वन थर्टी मिनट्स में एक चैप्टर कंप्लीट होगा आने वाले टाइम में, तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिएगा। और आप चाहते हैं कि मेरे साथ पर्सनलाइज अटेंशन के साथ पढ़े तो 50% ऑफ चल रहा है और साथ में दो महीने का एक्सटेंशन भी मिल रहा है। यानी छः महीने का अगर आप Subscription लेते हैं तो अल्टीमेटली आपको आठ महीने का Subscription मिल जाता है। कोड में डॉक्टर एस के सिंह आपको लगाना है। देखिए डॉक्टर बनना है तो डॉक्टर के गाइडेंस में पढ़ना पड़ेगा। अगर आप मेरे गाइडेंस में पढ़ेंगे तो आपको पूरा पर्सनलाइज अटेंशन दिया जाएगा और आप मेरे एक्सक्लूसिव टेलीग्राम का हिस्सा बन पाएंगे। Thank you.